Hello friends, welcome to my channel आओ मिलकर पढ़ें। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग कक्षा दस की तीसरी पोयम the village song के दो स्टेंजाओं को हमने पहले से पढ़ लिया है, आज इसके दो स्टेंजा पढ़ेंगे। अगर आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है पहला तो आप लोग पहले वीडियो को देख लीजिए। आज हम लोग इसके सेकेंड स्टेंजा से पढ़ेंगे। तो सरोजनी नायडू जी लिखती हैं आगे कि honey child honey child the world is full of pleasure of bridal songs and cradle songs and sandal scented leisure. Your bridal robes are in the loom, silver and saffron glowing. Your bridal cakes are on the hearth, oh whither are you going. अब इस स्टेंजा में माँ अपनी बच्ची को दुनिया के बहुत से चीज़ों के बारे में बताती है, अपनी बेटी को रोकने का प्रयास कर रही है बता करके। कहती है कि हनी चाइल्ड हनी चाइल्ड, प्यारी बच्ची प्यारी बच्ची, the world is full of pleasure. The worlds मतलब यह संसार, इज़ है, फुल मतलब भरा हुआ या पूरी तरीके से आप, प्लेजर मतलब खुशियों से। तो हे प्यारी बच्ची, यह जो पूरा संसार है यह खुशियों से भरा हुआ है। और किससे भरा हुआ है? Of bridal song. Bridal song मतलब होता है दुल्हन के गीतों से भरा हुआ है, शादी के गीतों से भरा हुआ है। And sandal song and cradle song, तो और क्रेडल मतलब पालने के गीतों से भरा हुआ है। यह संसार शादी के गीतों से भरा हुआ है, यह संसार पालने के गीतों से भरा हुआ है। एंड और सैंडल सेंटेड लेजूर, सैंडल मतलब चंदन की, सेंटेड लेजूर मतलब सुगंधित हवाओं से या खुशबुओं से भरा हुआ है। तो यह संसार चंदन की खुशबुओं से भरा हुआ है। यह संसार दुल्हन के गीतों से भरा हुआ है, शादी के गीतों से भरा हुआ है। यह संसार पालने के गीतों से भरा हुआ है और यह संसार चंदन की खुशबुओं से भरा हुआ है। अब माँ अपनी बच्ची को लुभाने के लिए कहती है कि your bridal rose robes are in the loom. Your bridal मतलब तुम्हारे शादी का, रोबेस मतलब होता है कपड़ा, तुम्हारे शादी का कपड़ा, आर मतलब है इन द लूम मतलब मशीन पर, लूम मतलब करघा, करघा यानी मशीन। तो तुम्हारे शादी का जो कपड़ा है वह एकदम मशीन पर बन रहा है। सिल्वर एंड सफर सैफरॉन ग्लोविंग, वह सिल्वर एवं सफेद एवं सफर सैफरॉन, सैफरॉन मतलब होता है केसरी कलर का, ग्लोइंग मतलब युक्त होना। तो वह तुम्हारा कपड़ा सफेद तथा केसरी कलर से युक्त है। Your bridal cakes, तुम्हारे शादी का केक्स मतलब होता है खाना, तुम्हारे शादी का खाना are on the hearth health, तो आर मतलब है ऑन the health मतलब होता है भट्टी पर, यानी तुम्हारे खा, शादी का खाना तैयार हो रहा है। आगे माँ कहती है कि oh whither are you going, कहती है ए, ओ तुम कहाँ जा रही हो।
फिर माँ इसे एक बार इसे पूरा देख लेते हैं कि honey child honey child whether are you sorry honey child honey child the world is full of pleasure. हे प्यारी बच्ची, हे प्यारी बच्ची, यह पूरा संसार जो है खुशियों से भरा हुआ है। Of bridal songs and cradle cradle songs and sandal scented leisure. यह जो पूरा संसार है वह दुल्हन के गीतों से भरा हुआ है, यह जो पूरा संसार है वह पालने के गीतों से भरा हुआ है और यह पूरा संसार चंदन की खुशबुओं से भरा हुआ है। Your bridal ro robes are in the loom. तुम्हारा जो शादी का कपड़ा है वह मशीन पर तैयार हो रहा है, बन रहा है। Silver and saffron glowing, saffron glowing. तो वह तुम्हारे शादी का कपड़ा सफेद तथा केसरी कलर से युक्त है। Your bridal cakes are on the hearth health. तो तुम्हारे जो शादी का खाना है वह बन रहा है। O whither are you going, तो तुम किधर जा रही हो या तुम कहाँ जा रही हो। अब मैं उसे ऐसे लुभावने जब बात बताती है तो बेटी बेटी माँ से माँ को उत्तर देते हुए कहती है कि the bridal song and cradle songs have sadness of sorrow. The laughter of the sun today, the wind of death tomorrow, far sweeter sound the forest notes where forest streams are falling. O mother mine, I can not stay, the fairy flock are calling. बेटी कहती है कि जो द ब्रिडल सॉन्ग, जो यह शादी का गीत है, एंड क्रीडल सॉन्ग, और जो यह पालने का गीत है, हैव कैडनेस, कैडनेस मतलब होता है ताल या गीत, आप सारो मतलब दुख का। जो यह शादी का गीत है और जो यह पालने का गीत है, यह एक दुख का गीत है। The laughter of the sun today, जो यह आज आज जो यह दिन की खुशी है, the wind of death tomorrow, the wind मतलब हवा हो जाएगी, डेथ टुमारो मतलब मौत की, टुमारो मतलब कल। जो आज यह दिन की सूरज की खुशी लग रही है, यह कल हमें मौत की हवा हो जाएगी। फार स्वीटर साउंड, जो फार मतलब दूर से, स्वीटर साउंड मतलब अच्छी धुन आना, जो यह दूर से अच्छी धुन आ रही है। द फॉरेस्ट नोट्स, फॉरेस्ट मतलब जंगल से, नोट्स मतलब आ रही, तो जो यह दूर से अच्छी आवाजें आ रही हैं, वेयर मतलब जहाँ पे, फॉरेस्ट, फॉरेस्ट मतलब जंगल, और स्ट्रीम्स मतलब होता है धाराएं, और आर फॉलिंग मतलब गिरना। तो यह जो दूर की हवा, दूर से अच्छी धुन आ रही है, उसे ध्यान दो जहां पर जंगलों में धाराएं गिर रही हैं। ओ आगे लिखती, आगे बताती है बेटी कि ओ मदर माइन, ओ मतलब ए प्यारी माँ, I can not stay, I can not stay, मैं नहीं रुक सकती हूँ। The fairy flock are calling, the fairy flock, fairy flock मतलब परियों का झुंड, और कॉलिंग मतलब मुझे बुला रहा है। एक बार फिर से देखते हैं पूरा। जो यह शादी का गीत है, जो यह पालने का गीत है, यह सब दुख के गीत हैं। जो आज दिन में हँसी है, दिन की खुशी है जो आज, वह कल मौत की हवा हो जाएगी। जो यह जंगलों से दूर से आवाज़ आ रही है उस, उसे ध्यान दो जहाँ पे जंगलों में धाराएँ गिर रही हैं। और अंत में बेटी अपनी माँ से कहती है कि ये प्यारी माँ, मैं अब नहीं रुक सकती हूँ क्योंकि परियों का झुंड मुझे बुला रहा है। तो इस प्रकार आपकी आज तीसरी पोयम the village song भी समाप्त हो चुकी है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइए। और मिलते हैं अगले वीडियो में। अगला वीडियो जैसे द नेशन बिल्डर चौथी पोयम है। चौथी पोयम पढ़ के हम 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 लोग कक्षा दस की चारों पोयम पढ़ लेंगे। चौथी पोयम पढ़ने के बाद आपको एक्सरसाइज भी मिलेगी। क्वेश्चन पेपर से बताया जाएगा किस प्रकार किस टाइप से इसमें क्वेश्चन आते हैं, कितने नंबर का आता है। ठीक है तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Okay, good bye.